मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काइ अगर खूबसूरत आखे हूँ तो किसी भी इनसान की खूबसूरती और भी ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए अपने खूबसूरती को बढ़ाने के लिए आँखों का खास ख्याल रखने की जरूरत होती है आपकी आँखों को किसी भी तरह का कोई भी साइड एफक्ट होने का खत्रा भी नहीं होगा आपको बस इतना करना है कि बहतर और जल्द परिणाम के लिए इन टिप्स को अपनी डेली रूटीन में शामल करना है तो फिर चलिए देर किस बात की जल्दी से जानते हैं आँखों की खुबसूर्ती बढ़ाने के लिए ये आजसां से ट रूब्स कौन से हैं सबसे पहले तो अगर आपको फील हो कि आपकी आँखें ठकी ठकी सी हैं तो आप ये कर सकती हैं कि कुछ मिन्टों के लिए बरफ के पानी के कटोरे में टी बैक्स रखें इसके बाद उन्हें अपनी आँखों पर रखें और तब तक तर रहने दे जब तक टी बैक की ठंडक पूरी तरह खत्म न हो जाए इससे आप महसूस करेंगी कि आपकी आँखें काफे जादा रिफरेश होंगी इसके अलावा सोने से पहले अपनी आँखों के चारो और बादाम के तेल से धीरे-धीरे मालिश करें इससे सुबह आपको तवचा नर्म मिलेगी और आँखों में राहत महसूस होगी आप चाहें तो आँखों की धकान दूर करने के लिए हर वक्त अपने साथ गुलाब जल का एक स्प्रे रख सकती है और जब कभी भी आपको आँखों में धकान महसूस हो तो गुलाब जल को अपने चेहरे पर और आँखों पर स्प्रे करें ऐसा करने से आप काफी ज्यादा राहत महसूस करेंगी आप चाहें तो कॉटन पैट को भी गुलाब चल में भीगो कर आँखो पर रख सकती हैं इससे आप आँखों में काफी ज्यादा राहत और ताजगी महसूस करेंगी बात करें अगर आमला की तो आमला में विटामिन C मौजूद होता है जो कि आखों की सिहत के लिए काफी अच्छा माना जाता है इसे अपने खाने में रोजाना शामिल करें या इसे पाने में भिगो कर अपनी आखों को साफ करें इससे आपकी आखें साफ होती हैं और जमकदार भी हो जाती हैं बात करें अगर अपनी आखों की खुपसूरती बढ़ाने की, तो अपनी आखों पर मेक अप करते वक्त अपनी आखों के चारो और उन कलर शेट्स को ही लगाएं, जो आपकी आखों की रंग से मिल खाता हो। एक्जाम्पल की तोर पर भूरे रंग की आखों के लिए बैंगनी और फिरोजी रंग बहतर होते हैं। आखों के अंदुरोनी कोने या निचले भाग में ब्राइट कलर का इस्तमाल करें। ये आखों को शाइनी लुक देने में मदद करते हैं। इसके अलावा मेकप इस्तमाल करने से पहले हमेशा अपनी आखों के चारो और कंसीलर का इस्तमाल करें। डाक सरकल के लिए पिंग कलर में कंसीलर का इस्तमाल करें ताकि आपकी आखे यंग और खुपसूरत दिखें। मसकारा के जरीए अपने पलकों को थोड़ा करल करें इससे आखों की खुपसूरती बढ़ जाती है। अपने चहरे के मताबिक आईब्रो को अच्छी तरह सट करवाएं इससे पूरे चहरे की खुपसूरती काफी ज्यादा बढ़ जाएगी। इसके अलावा अपनी आखों को आराम देने के लिए भी कुछ टिप्स को रोजाना फॉलो करना भी बेहत जरूरी है। जी हाँ, रोजाना एक भरपूर नींद आपकी आखों के लिए काफी जरूरी है बना आपकी आखे ठकी ठकी दिखेंगी। अपनी आखों की रोशनी बनाए रखने के लिए उनकी खुबसूर्ती के लिए विटामिन C और A से समर्द दिखादे पदार्थों को अपने खाने में शामल जरूर करें। जैसे गाजर, बादाम, पपी, तान, नीमबू, संत्रा वगरा जरूर खाएं ये आपकी आखों को स्वस्त बनाए रखने में आपकी मिदद करते हैं। इसके अलावा रोजाना खूब जादा पानी भी हैं। ये शरीर के साथ साथ आपकी आखों के लिए भी बेहत जरूरी है और बेहत अच्छी है। अगर आप कंप्यूटर स्क्रीन के सामने लंबे वक्त तक बैठे रहते हैं तो डॉक्टर की सलह से कोई आई ड्रॉप जरूर रखें। और आखों में ड्राइनिस या आखे लाल होने पर इसका इस्तिमाल जरूर करें। इसके अलावा कभी भी अपनी आखों को बिलकुल न होते हैं। ऐसे में यह होता है कि स्किन को तो नुकसान पहुचता ही है, साथ ही साथ हमारी आखों में धेर सारा संक्रमन होने का खत्रा भी बढ़ जाता है। तो यह थी वो टिप्स जो हमने आपकी आखों को स्वस्त और सुन्दर बनाने के लिए आपको बताएं। अगर आ लाइफ स्टाइल से चुड़ी ऐसे ही छोटी बड़ी जानकारियों के साथ बहुत चल्द मिलेंगे, फिलहाल अभी के लिए बोल्ड स्काई पर बस इतना है।